नमस्कार दोस्तों, मैं हूं हिमलेश देवांगन छत्तीसगढ़ के धमतरी जिले से और स्वागत है आप सबका आज के एक नए video में। दोस्तों आज के इस video में हम बात करने वाले हैं, यदि मुर्गियां जो है हरा कलर की डायरिया कर रही है, हरी बीट कर रही है, तो उसका ट्रीटमेंट कैसे करेंगे जानेंगे आज के इस video में। तो अंत तक video पर बने रहिए। तो चलिए करते हैं video को स्टार्ट। दोस्तों वैसे मुर्गियां जो है हरी बीट करने के बहुत सारे कारण होते हैं, जिनमें से पहला कारण होता है मुर्गियां जब रानीखेत बीमारी में आती है तो मुर्गियां जो है हरी बीट करने लगती है। परंतु रानीखेत बीमारी में जब आती है तो मुर्गी की मोर्टेलिटी बहुत ज़्यादा होती है और उनका सिम्टम्स भी बहुत सारा देखने के लिए मिलता है। तो ये हो गया पहला। और दूसरा चीज़ होता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से मुर्गियां जो है हरी बीट करती है। कभी गाढ़ा हरी बीट करती है, कभी पानी की तरह पतला हरी बीट करती है, अलग अलग टाइप्स के हरी बीट करने लगती है। तो आज के इस video में बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से मुर्गियां जब हरी बीट करती है तो उसका ट्रीटमेंट कैसे करेंगे जानेंगे आज के इस video पे। दोस्तों लगातार मैं पाँच वर्षों से मुर्गी फार्मिंग कर रहा हूं और पाँच वर्षों में मैंने यह पाया कि मुर्गियों में बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से हरी बीट होती है। यह जो है मौसम के परिवर्तन की वजह से ज़्यादातर मैं अपने फार्म में देखा हूँ। वैसे मुर्गियों में यह बीमारी कभी भी आ सकती है, परंतु मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, मैंने अपने फार्म में पाया है कि जब जब मौसम का परिवर्तन होता है तब तब मुर्गियों में यह बीमारी ज़्यादातर देखने के लिए मिलती है। और ज़्यादातर ठंड के पश्चात जब गर्मी का मौसम प्रारंभ होता है उस समय यह बीमारी मुर्गियों में ज़्यादातर देखने के लिए मिलती है। और साथ ही साथ गर्मी के पश्चात जब बरसात का मौसम लगता है और बरसात के बाद जब ठंड का मौसम लगता है तो शुरुआती समय में जिस समय मौसम में परिवर्तन होता है उसी समय यह बीमारी ज़्यादातर देखने के लिए मिलती है। तो दोस्तों यदि हमने इसका ट्रीटमेंट नहीं किया तो मुर्गियां जो है धीरे धीरे कमज़ोर हो जाती है। वैसे मुर्गियों में बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से हरी बीट वाली प्रॉब्लम आती है तो मुर्गियां जो है दाना पानी खाना जो है कम कर देती है और धीरे धीरे कमज़ोर होने लगती है। और यदि हमने सप्ताह दिनों तक उसका ट्रीटमेंट नहीं किया तो उस स्थिति में मुर्गी की मोर्टेलिटी होने की संभावना हो जाती है। इसलिए इसका ट्रीटमेंट करना बहुत ज़्यादा जरूरी होता है। अब हम इसकी ट्रीटमेंट के बारे में बात करते हैं। यदि हमारे मुर्गियों में बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से मुर्गियां जो है हरी बीट कर रही है, हरी डायरिया कर रही है, तो उसके इलाज के लिए हमें लगने वाला है यह मेडिसिन, जैसा कि आप video में देख पा रहे हैं। यह जो है apple vinegar है। आपके आसपास के शॉप में जो भी apple vinegar मिलेगा आपको ले लेना है। यह मेडिसिन आपको जो है फ्रूट से रिलेटेड जो शॉप रहता है वहाँ पे मिलेगा। और दूसरा चीज़ आपको पतंजलि का भी apple vinegar मिल जाएगा, पतंजलि का जो शॉप होता है वहाँ पे मिल जाएगा। और यदि आप चाहे तो ऑनलाइन परचेज भी कर सकते हैं, यह अमेजोन फ्लिपकार्ट में आपको आसानी से मिल जाएगा। और दूसरा चीज़ हमें लगने वाला है नॉर्मेट्रोजिल सिरप, जैसा कि आप video में देख पा रहे हैं। इसकी कंटेंट की बात करें तो इसमें जो है मेट्रोनिडाजोल प्लस ओफ्लॉक्सासिन मिला हुआ है।
सबसे बड़ी गलती किसान यहाँ पे करते हैं कि कोई भी एंटीबायोटिक्स चला देते हैं, परंतु यदि हमें पेट में दर्द है और हम सिर में दर्द वाली मेडिसिन खाएंगे तो वो बिल्कुल भी काम नहीं करेगा। एंटीबायोटिक्स के बहुत सारे प्रकार होते हैं, सबका मोड ऑफ एक्शन अलग-अलग होता है। ये एंटीबायोटिक जो है पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम के लिए होता है, डायरिया से रिलेटेड प्रॉब्लम के लिए होता है, तो इसे लेना है। और तीसरा चीज़ हमें आवश्यकता पड़ने वाला है लिवर टॉनिक। लिवर टॉनिक प्रायः सभी फार्मर के पास होता है। दोस्तों अब हम इसकी डोज की बात करें तो apple vinegar यह हमें लेना है 40 किलो बॉडी वेट पर 20 एम एल, और यह जो है नॉर्मेट्रोजिल सिरप को लेना है 40 किलो बॉडी वेट पर 10 एम एल। दोनों मेडिसिन को मिला करके एक साथ पीने के पानी में दे देना है। आपकी मुर्गी की वजन के हिसाब से आपको कैलकुलेशन कर लेना है, उसके अकॉर्डिंग आपको पीने के पानी में दे देना है। और यह बात का ध्यान रखना है, जितनी मुर्गियां 4 से 5 घंटे के अंदर में पानी पी लेगी उतनी ही पानी में यह मेडिसिन हमें चलाना है। जब 4 से 5 घंटे में यह मेडिसिन ख़त्म हो जाएगी, उसके पश्चात जब हम पानी चलाएंगे उसमें जो है हमें लिवर टॉनिक मिला करके देना है। लिवर टॉनिक का डोज रहेगा प्रति लीटर पानी में 1 एम एल, 1 लीटर पानी में 1 एम एल के अनुसार से बाकी जितने भी पानी पिएगी उसमें हमें मुर्गियों को लिवर टॉनिक पिला देना है। यह प्रक्रिया लगातार 5 से 7 दिन करना है। वैसे आपकी मुर्गियां जो है 2 से 3 दिन में ठीक हो जाएगी, परंतु हमें 7 दिन का कोर्स करना ही है। तो दोस्तों यह था मुर्गियों में होने वाले Green beat पर एक छोटी सी जानकारी। यदि जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि भविष्य में आने वाली ऐसी ही नई नई जानकारी आपको मिलती रहेगी।